हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z4 Android mobile phone में आप select to speak setting को आप कैसे इनेबल कर सकते हैं और इस सेटिंग को इनेबल करने के बाद आप इसे कैसे यूज़ कर पाएंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको सेटिंग पेज में आने के बाद आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको ये एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में select to speak का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर select to speak के ठीक नीचे आपको यूज़ सर्विस का ये ऑप्शन दिखाई देता है, इसके सामने ये बटन दे रखा है, इसे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर एक नया पेज आपके सामने शो होगा, इस पेज को ऊपर की साइड स्क्रॉल करना है और इस सेटिंग को जो है अलाउ कर देना है। तो यहाँ पर आपको फिर इसे ओके कर देना है। अब ये सेटिंग जो है आपकी select to speak setting आपकी इनेबल हो चुकी है। अब ये सेटिंग काम कैसे करती है मैं आपको दिखा देता हूँ। आप चाहे तो अपने मोबाइल फ़ोन की किसी भी एप्लीकेशन में होंगे, चाहे आप जो है फ़ोटो गैलरी में होंगे, ठीक है, कहीं पर भी किसी भी एप्लीकेशन में होंगे अपने मोबाइल फ़ोन में, आपको करना क्या है कि ये जो सबसे नीचे एक बटन शो हो जाता है, ठीक है, इस सेटिंग को इनेबल करने के बाद इस बटन को आपको एक बार सिलेक्ट करना है। एक बार सिलेक्ट करेंगे तो ये प्ले बटन आ जाएगा रेड कलर में, ठीक है। अब यहाँ पर जो है कहीं पर भी आपको स्क्रीन पर उंगली से इस तरीके से रखना है और इस ग्रीन लाइन के अंदर जितना एरिया के अंदर जितना लिखा हुआ आएगा, ठीक है, उतना लिखा हुआ आपका मोबाइल पढ़ के आपको सुनाएगा।
Downloaded services. Accessibility menu. On control device via large menu. Select to speak.
तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरीके से ये सेटिंग जो है काम करती है, ठीक है। और यहाँ पर अगर ये जो है लाइन खींचने के बाद आपको जो है वॉल्यूम का अप बटन एक बार दबा देना है, ठीक है। तो हो सकता है कि मैं आपके वॉल्यूम की आवाज़ कम होगी तो ये चालू हो जाए, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है इस तरीके से काम करती है। जितना एरिया आप कवर करेंगे ग्रीन लाइन के अंदर उतना एरिया आपका मोबाइल फ़ोन आपको रीड करके सुनाएगा, ठीक है।